Hi viewers, welcome back. Friends, आज की वीडियो में हम पंचकोन यानी कि स्वीट हार्ट नेक को piping के साथ बनाने का तरीका सीखेंगे। स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल सब्सक्राइबर हैं तो thank you very much, और अगर आप यहाँ पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को भी लाइक, कमेंट और शेयर करिए। तो सबसे पहले तो मैंने kurti पर यहाँ पर अपने मेज़रमेंट के हिसाब से स्वीट हार्ट नेक बना लिया है। आप भी अपने मेज़रमेंट के हिसाब से अपना स्वीट हार्ट नेक पहले कट कर लीजिए। इसको पंचकोन नेक भी कहते हैं क्योंकि इसमें पांच कोने होते हैं। अब हम पहले इसके लिए piping बनाते हैं। तो यहाँ पे piping बनाने के लिए हम cord नहीं यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हर बार वो अवेलेबल हो ज़रूरी नहीं। तो बिना cord के भी प्रॉपर फिनिशिंग की piping कैसे बनती है वो मैं बता दूँ। पहले तो आप क्रॉस कपड़ा ले लीजिए, उसके ऊपर दो इंच का मार्किंग कर लीजिए, फिर उस कपड़े को कट कर लीजिए। अब इस दो इंच की पट्टी को हम बीच से मोड़ेंगे और खुले वाले हिस्से पर एक पॉइंट जितनी सिलाई कर लेंगे। अगर आपको dori वाली यानी कि कोट piping यूज़ नहीं करनी है तो आप प्लीज़ यही मेथड यूज़ करिए कोई भी गला बनाने में, तो आपको शेप बनाते वक्त आसानी रहेगी और उसका फिनिशिंग भी अच्छा आएगा। अब हम अपनी kurti के ऊपर इस piping को अटैच करेंगे। kurti के सीधे हिस्से के ऊपर हमने ये जो piping के ऊपर सिलाई करी थी वो वाला हिस्सा हमें रखना है और इस करी हुई सिलाई के ऊपर ही हमें दूसरी सिलाई चलानी है। शुरुआत में तो सिलाई सीधी है तो वहाँ पर आप अपनी piping को या कपड़े को बिल्कुल नहीं खींचे। जैसे ही वहाँ पर मोड़ आ रहा है वहाँ पर रुक जाइए, मशीन को खड़ा कीजिए और फिर वहाँ से हमें नीचे की तरफ जिस डायरेक्शन में जाना है उस तरफ piping को खींचिए। लेकिन ध्यान रहे वहाँ पर कोई भी झोल नहीं पड़ना चाहिए। अगर वहाँ पे झोल पड़ रहा हो तो आप क्लोवर की या सुई की मदद से वो झोल हटा दीजिए और फिर से मशीन को नीचे करके वहाँ पर एक पॉइंट की सिलाई कर लीजिए। फिर वहाँ से जैसे ही आप नीचे की तरफ आ रहे हो वापस से पट्टी को ढीला छोड़ दीजिए और दूसरे वाले मोड़ तक ढीली सिलाई लाइए।
अब हम फिर से तीसरे वाले कोने पर आए हैं। सेम मेथड अप्लाई करनी है कि piping को थोड़ा सा खींचना है और मशीन को नीचे करके फिर से वहाँ पर झोल ना पड़े वैसे सिलाई कर देनी है। इस तरह से करके आप पूरी सिलाई कंप्लीट करिए। अब जहाँ पे हमने piping को खींचा था वहाँ पर हम अंदर की तरफ थोड़ा सा कट लगा देंगे और फिर से इस piping को उल्टा करके इसके ऊपर शेप बिठा देंगे। मैंने यहाँ पर एकदम बारीक piping बनाई है, आप चाहे तो ब्रॉड piping भी बना सकते हैं, कोई इशू नहीं। बिल्कुल इसी तरह से सीधी सिलाई करिए और जैसे ही कॉर्नर आए अब आपको मोड़ने में आपको कोई खींचाव की करने की ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल आसानी से अंदर मुड़ जाएगा क्योंकि आपने पीछे की तरफ जो कट दिया हुआ होता है उसकी वजह से आसानी से शेप बिल्कुल आराम से बैठ जाएगा।
तो फ्रेंड्स, हमारी ये स्वीट हार्ट नेक की नेकलाइन piping के साथ अटैच होकर के रेडी हो गई है। सेम मेथड को अप्लाई करके आपको स्क्वायर नेक बनाना हो या फिर वी शेप नेक बनाना हो तो भी बना सकते हैं। इनफैक्ट मैंने अपनी प्लेलिस्ट में इसके वीडियो बनाकर दिखाए भी हैं। आपको अगर designer neckline देखनी हो तो आप मेरे वीडियोस को रिफ़र करें। सो फ्रेंड्स, I hope मेरा ये वीडियो आपको यूज़फुल रहेगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करें और अगले सेशन में मैं आपको इससे भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नेकलाइंस आसानी से घर पे बैठे बनाने का तरीका सिखाऊंगी। Thank you very much for watching. Bye.